नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, हिंदी साहित्य के इतिहास से दो सौ इक्यावन most important प्रश्न की सीरीज़ में यह हमारा दूसरा भाग है। पहला हम कर चुके हैं, अगर आपको पहला नहीं मिला है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। थोड़ा सा वीडियो को टच करेंगे तो ऊपर आई कार्ड में भी मिल जाएगा और वीडियो के एंड में आपको एक डब्बा सा बना हुआ मिलेगा। इसी वीडियो के एंड में आप उस पर टच करके भी आप फर्स्ट पार्ट देख सकते हैं। तो बिना देरी किए हम अपना दूसरा भाग शुरू करते हैं, जिसमें हमने छप्पन तक प्रश्न कर लिए थे। अब अगला प्रश्न करेंगे, कौन सा अमेरिकी आलोचक नई समीक्षा का है? Ezra Pound. उसने कहा था का प्रकाशन 1915 ईस्वी में हुआ था, ये हमें पता है, बहुत बहुत प्रसिद्ध रही है। बावन दास किस उपन्यास का नायक है? वो है मैला आंचल का। किसने लिखी? फणीश्वरनाथ रेणु। रणधीर प्रेम मोहिनी नाटक के रचनाकार कौन है? लाला श्रीनिवास दास जी हैं रणधीर प्रेम मोहिनी के रचनाकार। विज्ञान गीता के रचनाकार कौन है? रीतिकालीन केशव दास जी। रीतिकालीन केशव दास जी। उसके बाद है उपन्यास पत्रिका के संपादक कौन थे? वो थे किशोरीलाल गोस्वामी। उपन्यास किशोरीलाल गोस्वामी। कालिदास की लालित्य योजना बहुत प्रसिद्ध रही है, ये रचना भी हजारी प्रसाद द्विवेदी जी की है। वैसे इनका हिंदी साहित्य का की भूमिका बहुत अच्छी बुक है, मैंने जो पढ़ी है, ये वाली बुक शायद मैं नहीं पढ़ पाई हूँ। निराला का देहावसान कब हुआ? उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी का। भाव विलास के रचनाकार देव। हिंदी शब्दानुशासन के रचनाकार हेमचंद्राचार्य हेमचंद्र जी। उजरनी सी है हमारी अखियानी देखो, ये पंक्ति किसकी है? ये है रीति मुक्त काव्य के रचनाकार घनानंद जी, जिनमें सच्चा प्रेम नजर आता है जिनकी रचनाओं में। रीति संप्रदाय के प्रवर्तक आचार्य वामन। रामदास कविता इतनी बार आती है एग्जाम में, ये क्वेश्चन बहुत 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 एग्जाम में मैंने देखा है। रामदास कविता किसने लिखी है? रघुवीर सहाय। तुगलक किस भाषा से अनुदित है? तुगलक है मराठी भाषा से अनुदित। कुमार गिरी किस उपन्यास का पात्र है? चिता। और ऊपर जो आया था बावन दास, वो किसका है? मैला आंचल। और कुमार दास कुमार गिरी चित्रलेखा। मुक्तिबोध रचनावली का संपादक किस कौन है? संपादन किसने किया? नेमी चंद्र जैन। मुक्तिबोध रचनावली नेमी चंद्र जैन। काठ का सपना के रचयिता बोध। चीड़ों पर चांदनी के रचनाकार और इसकी विधा चीड़ों पर चांदनी है यात्रा वृतांत, यात्रा विवरण कह सकते हैं। ये रचना है निर्मल वर्मा जी की। प्रेमचंद की प्रतिबंधित पुस्तक का नाम बताइए। अंग्रेजों ने इसमें देशभक्ति का बहुत देखा मैटर, तो इन्होंने इसे जब्त कर लिया था। इसका नाम है सोजे वतन। सोजे वतन प्रेमचंद जी की प्रतिबंधित पुस्तक। सोजे वतन से अब पुस्तक मिलती भी है वैसे। अगला है आत्मनेपद के लेखक कौन है? वो है अज्ञेय। आत्मनेपद अज्ञेय। आठवां सर्ग सुरेंद्र वर्मा। आठवां सर्ग सुरेंद्र वर्मा जी लेखक हैं इसके। कबीर को वाणी का डिक्टेटर किसने कहा? हजारी प्रसाद द्विवेदी जी, उन्होंने इन्हें हिंदी साहित्य में बहुत अच्छा स्थान दिलाया। परीक्षा गुरु के रचना उपन्यास का प्रकाशन अठारह में। परीक्षा गुरु कब लिखा गया? अठारह ठीक है। और इसके रचनाकार लाला श्रीनिवास दास जी हैं परीक्षा गुरु के। ताई कहानी के लेखक कौन है? विश्वम्भरनाथ कौशिक। विश्वम्भरनाथ कौशिक। संशय की एक रात किस विधा की रचना है? ये है खंड काव्य। हिंदी साहित्य का, सॉरी एक रह गया, सरस्वती पत्रिका का सर्वप्रथम संपादक कौन थे? श्याम सुंदर दास जी। और 1903 में कौन बने? महावीर प्रसाद द्विवेदी। हिंदी साहित्य के प्रथम इतिहासकार गारसा दत्तासी। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब लो नसानी अब न सही, उक्ति किसकी है? सूरदास जी की। अष्टछाप के प्रथम कवि कौन है? कुंभन दास। कुंभन दास जी माने जाते हैं। गंग किस राजा के दरबारी कवि थे? वो थे अकबर के। कनुप्रिया के रचनाकार धर्मवीर भारती जी हैं। जहाँ लक्ष्मी कैद है के कहानीकार कौन है? ये है राजेंद्र यादव। दुख ही जीवन की कथा रही, क्या कहूँ आज जो नहीं कही, ये पंक्तियाँ किसकी हैं? ये है निराला जी की। ये अभी पीछे हरियाणा के असिस्टेंट प्रोफेसर का निकला था, उसमें भी आया था ये क्वेश्चन और बहुत बहुत एग्जाम में आता है, अच्छे से कर लीजिए। निराला। खूब लड़ी मर्दानी, वो तो झांसी वाली रानी थी, बहुत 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 प्रसिद्ध है सुभद्रा कुमारी चौहान। कितनी नावों में कितनी बार के रचनाकार कौन है? अज्ञेय, अजय भी कह सकते हैं। मृणाल किस उपन्यास की नायिका है? वो है त्याग पत्र की। वैदेही वनवास रचना के रचयिता हरिऔध। गीत फरोश के रचनाकार भवानी प्रसाद मिश्र, बहुत प्रसिद्ध है। गीत फरोश के बारे में कई बार पूछा जाता है। नेक्स्ट है काव्य अलंकार सूत्रवृत्ति के रचनाकार का नाम बताइए, तो वो है आचार्य वामन जी। काव्य अलंकार सूत्रवृत्ति आचार्य वामन जी। वीर रस का स्थायी भाव क्या है? उत्साह। अब आपने मुझे कमेंट करके बताना है कि श्रृंगार रस को रसों का आ, राजा कहा जाता है, उसका स्थायी भाव क्या है। मैं टीचर हूँ आपकी और वो आपको मेरी बात माननी चाहिए, मुझे कमेंट ज़रूर करना। रस सूत्र की उत्पत्तिवादी व्याख्या किसने की? प्रथम व्याख्याकार भट्ट लोल्लट जी ने।
दृग उर्जत यानी कि आँखें लड़ी, टूटत कुटुंब, कुटुंब टूट गया, होता ही है, लड़का लड़की की आँखें मिलती हैं और घर परिवार में लड़ाइयाँ शुरू। जुरत चतुर चित्त प्रीति, परती गांठ ही ढई, नई यह रीति। इसमें कौन सा अलंकार है? इसमें असंगति अलंकार है। देखिए कुछ जुड़ रहा है और साथ ही साथ टूट भी रहा है। हिंदी में फैंटेसी का विवेचन मुक्तिबोध जी ने किया। क्या आनंद वर्धन ने भरत सूत्र के, भरत के रस सूत्र की व्याख्या की? नहीं जी, बिल्कुल भी नहीं। भट्ट लोल्लट, आचार्य शंकुक, उसके बाद साधारणीकरण और उसके बाद अभिनव गुप्त जी की व्याख्या, तो कहीं भी इनका नाम नहीं आता है। नेक्स्ट है, स्वच्छंदतावाद में किस दृष्टि की प्रधानता है? वो है व्यक्ति केंद्रित। परीक्षा गुरु के रचनाकार पहले ही बता चुके हैं आपको, लाला श्रीनिवास दास जी। निपुणिका किस पात्र, निपुणिका भी आता है, न्यूनिका भी आता है, किसकी पात्र है? ये है बाण भट्ट की आत्मकथा की। प्रेमचंद का मूल नाम धनपत राय। प्रेमचंद उर्दू में लिखते थे नवाब राय के नाम से। राजा निर्बसिया के लेखक कमलेश जी, कमलेश्वर जी हैं। दामुल का या डामुल का कैदी अलग अलग आता है, कहीं कहीं दामुल का कैदी भी आता है। ये है प्रेमचंद जी की रचना। आकाशदीप के रचनाकार जयशंकर प्रसाद। भारतेंदु के समकालीन लेखक आप कोई भी लिख सकते हैं, बहुत सारे थे। यहाँ देवकी नंदन खत्री दिया हुआ है। अलका किस नाटक की पात्रा है? वो है चंद्रगुप्त की। एकांकीकार के रूप में किसे विशिष्ट मान्यता प्राप्त है? वो है लक्ष्मी नारायण मिश्र। किसके निबंधों में व्यंग्य की, हास्य व्यंग्य की कहना चाहिए और व्यंग्य की तो खास तौर पे, तो वो है हरिशंकर परसाई। निराला के मूल्यांकन में किसका विशेष योगदान है? वो है रामविलास शर्मा जी। निराला पर उन्होंने पुस्तकें भी लिखी हैं।
नेक्स्ट है, अरे यायावर रहेगा याद। अरे यायावर रहेगा याद रचना के रचनाकार हैं अज्ञेय जी। कौन? अज्ञेय जी। तो आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट पार्ट के लिए प्लीज़ रेडी रहिए और प्लीज़ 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 शेयर ज़रूर कर दें। मेरी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ शेयर ज़रूर करें। Thank you and best of luck.